अआ अधा में आपका सुवाज़त है लोगों को बहाना देने की बहुत आदध है घड़ी-घड़ी में लोग बहाना देते हैं और बहाना देने से लोगों को सफलता मिलती नहीं है और उसके बारे में आज मैं आपसे बताने वाला हूँ तो वेलिकम हमारी चैनल में आपका स्वागत है मेरा नाम डॉक्टर दीपक करेकर मैं मनोविकार, सेक्स रोग, सम्मोन तथा वेसन की तग्य हूँ महराष्ट में आपकोला में प्रैक्टिस करता हूँ लोगों को जो असफलता मिलती है तो उसमें निनयानवे प्रपिशत जो हिस्सा है वो उनकी जो आदत बहाने देने की उसकी वज़ह से उनको असफलता मिलती है लोग बहाना देते रहते और बहाना कभी-कभी बहुत हमको पटने जैसा रहता है कि नहीं बोर रहा है बरावर है कारण जो दे रहा हो बरावर है कहीं-कहीं जग बहाना बिल्कुली बरावर नहीं रहता है मगर वो बहाना देते रहता है और बहाने देने वाले को लगता है कि वो जो बोर रहा है वो सही है। लोग बोलते कि आतावरण ठीक नहीं है पौिडिकल एइन्वार्मेंट है ठीक नहीं है। आपि कुछ सभी कंडिशन टाइड है। मेहंगाय सब्साइब बढू के सब लोग मुझे उप्पोर्ट करते नहीं है। मेरे आसपास की जो लोग है वो निगेटिव है मेरे बुद्धी जाता चलती नहीं मैं confused रहता हूँ मुझे मुझे शुबह चलती उठना नहीं होता या मुझे ख्याल कम रहता है या मेरा staff तर्ब नहीं है लोग कुछ ना कुछ ना कुछ बोलते ही रहते हैं लोग एक तो आतार उनके बारे में बोलेंगे खुद के बारे में बोलेंगे और सफल लोग होते रहेंगे और बहान देते रहेंगे कुछ ना कुछ कारण देते रहेंगे देखो दो चीज हो सकती है जो भी घटना होती रहें वह घटना को मैं प्रतिक्रिया कैसी देता हूं उसके उपर सफलता है जैसा कि इवेंट प्लस मैं रसपॉंस इस ईकल डुश। गटना कुछ भी हो सकती है बातावर नंख लेकिन ठीक निहीं होगा लोग सपर्ट ने करेंगे लोगों में कॉंपरिशन होंगी वूकंप हो जाएगा बहुत बाढह आ रेस्पॉंद देता हूं मैं क्या करता हूं कि उसके उपर यश्श है सफलता या सफलता डिपेंड है कि एक कॉक्रॉच का उधारन में आपको देता हूं कि एक हॉटल में बैठा हुआ था वह जो कॉकर यह कॉकरॉच तो वो काफी शारी बैट अश्री वगरे बैठी वी थी तो एक ऐसा पूरा ग्रूप था लेडीस एक लेडिस के आंग के ऊपर याके वो गोड़ गया जोर जोर से चिलाने लगे वो चिलाने से या पता नहीं क्या हो गया वो कॉकरच वहां से उड़के दूसरे लेडी के हाथ के उपर जाके बैढ़ गया तो वह भी चिलाने लगे इतना हो गया कि हो गया क्या समझ में ने लोगों को आ रहा है पिर वहां से वो कॉकरच निकला और वो वेटर वहां से निकल रहा था उसके हाथ की उपर जाके बैढ़ गया वेटर ने कुछ भी नहीं किया शांति से उसको हाथ से पकड़ा और बाहर जाके फेक दिया गटना से में कॉकरच हाथ पे बैठने की मगर लिडिज दोनों भी बहुत चिल्लाई चिक्षी वह जबर्दस उल्टा उल्टा रेस्पॉंस दे दिया और उसने क्या गिया वेटर ने उसने उसको उठाके बाहर फेक दिया गटना से में रहे दिये हम उसको कैसा रेस्पॉंद दे है हम उसके लिए क्या करते है महेंगाई है गरीबी है लोग सपोर्ट नहीं कर रहे जो भी है वातर में ख़ड़ा भी है लोग बीच में बहुत प्राब्लेम ला रहे है लोग मुझे सफलता नहीं हासिल करने देते है जो भी कुछ हो रहा है मैं उसके लिए क्या कर सकता हूँ मैं उसकी जवाब दरी लेने को तैयार हूँ क्या मैं ऐसी जगा खड़ा हूँ क्या कि जो भी हो रहा है वो मेरी वज़े से हो रहा है और मैं इसमें से रास्ता निकालूंगा ही और मैं सफलता कि आखरी तक मतलब आ मेरे जिम्वारी में और मैं कर सकता हूं एक-एंजांपल ओर देता हूं है कि एक वैक्ती था बहुत बड़ा spons था है नियुकों और उसका सग्गा भाई एकदम वह बहुत शराब पीता था जुवाँ खेलता था बहुत गरीब की दो टाइम खाने की उसको चिंता थी जब अमीर जो था इंडेस्ट्रियलिस उसके पास में पत्रकार के उनको पूछा तो इतना बड़ा बन गया जब खाने पीनी की चिंता थ इतना बड़ा आदमी कैसे बन गया तो उसने वह बताया कि मेरे पिताजी शराब इथे शराब के वज़ेसे हमको बहुत गरीबी थी और मैंने धहरा लिया कि मुझे यहां से निकलने का है मैं शराब जिन्दगी में कभी पिऊंगा ने क्योंकि मेरे पिताजी ने शराब पि पूचा तो इतना शराबी बन गया, तो इतना गरीब है, वो कैसा, बूले मैं और क्या कर सकता हूँ, मेरे सामने मेरे पिता जी की छवी थी, उनका अधर्स था, वो शराब पिते थे, मैं शराब उनको खरिद के लाके देता था, मैंने भी शराब पिने थोज़-थे चालू कर दिया मुझे बिलत लग गई और मेरा भी पैसा पूरा ऊड़ गया तो मैं जो शराब पिरा हूं या में जो गरीम हूं पीता जी के वज़े से हूं पहले वाला बोर रहा है कि मैं जो अमीर हूं वो पीता जी के वज़े से हूं घटना से मैं हम कैसा उसको उसको रिस्पॉन देते उसके अदिर भरें आज से ये भग करो कि जो भी घटना हो रही है उसको मैंने कैसा रिसपॉन देना और कोन सी जग़त रह ना हैin का ख़ड़े हो जाये मुझे सफल वने का है मैं ले रहा हूं और मैं सफलत हासिल करके मिरी दिन्दगी मैं कहीं भी कोई भी उचय पर जा सकता हूं यह मिठान लिए तो पक्का हमको सफलता मिलेगी तो आंस से पक्का करो बहाना देना जो है वो रोग दो कंडिशन कुछ भी हो जाए वातरण कुछ भी हो जाए मैं बहाना दूंगा नहीं और जो मुझे हासिल करना है वो करके रहूंगा आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो जरू उसको लाइक करो सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब करने के बाद में गंटी का चितना आता है उ वीडियो जरू-जरू शेयर करो थैंक यू वेरी मचुक्ण